नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Roshan Sah Study Point पर। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ का जो पेपर है इंग्लिश का, उसके कुछ आंसर जानने वाले हैं। जितने ही बच्चे इस बार बोर्ड का एग्ज़ाम देकर आए हैं वो इसको एक इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख ले, ताकि जो भी आंसर आप करके आए हो शायद हो सकता है वो गलत हो जाए या कुछ आंसर सही भी हो सकते हैं। तो ऑफिशियल आंसर की जब आप आएगी तो आप एक बार फिर से अपने आंसर को टैली कर लेना। जो हमारा ये पेपर था वो तीन सेक्शन में डिवाइड था। सेक्शन ए जो होता है वो हमारा रीडिंग स्किल का होता है। सेक्शन बी जो होता है वो हमारा क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स का होता है, जिसमें हमारे पास नोटिस, इनविटेशन, आर्टिकल और रिपोर्ट जैसे क्वेश्चंस होते हैं। और फिर सेक्शन सी हमारा लिटरेचर का होता है। तो सेक्शन ए का जो अगर हम आंसर की बात करें तो उसमें पहला एक पैसेज होता है, जो पैसेज को सोल्व करके हमें कुछ एमसीक्यू को टिक करना होता है, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है by tier two and tier three cities the authors refers to. तो देखिए जो इसमें पैसेज में बात की गई थी तो इसके अनुसार जो ऑथर का आंसर हो सकता है वो सिटीज़ विद ह्यूज पॉपुलेशन, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा the author's point of view that can be inferred from the above passages that. तो उसके अनुसार जो ये इसका थर्ड क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, जिसमें हमें उस सेंटेंस को पूरा करना है, complete the following sentences appropriately. तो educational toys enhance the personality of children by, तो इसको आपको जो करना था वो पैसेज में से फाइंड आउट करके उस कंप्लीट सेंटेंस को पूरा करना था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा रीड द फाइव हेडलाइंस, ए से ई तक कोई पांच स्टेटमेंट दी गई है, हमें उस स्टेटमेंट से पढ़कर एक अप्रोप्रिएट आंसर को टिक करना है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाता ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ए एंड बी जो है वो ए, ए और बी जो है हमारा करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, as opposite to learning by heart experimental toys, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इग्नाइट इंटरेस्ट। और बाकी जितने भी क्वेश्चन हैं उस सभी क्वेश्चंस को आपको फाइंड आउट करके एक पैसेज में आंसर लिखना है। तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते थे। तो मेरे हिसाब से तो ये आंसर होंगे, लेकिन आप एक बार जो ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी तब आप अपना आंसर देख लेना कि क्या हो सकता है। सेकंड पैसेज की ओर बढ़ते हैं। सेकंड पैसेज में हमें क्या करना है, तो सेकंड पैसेज में बताया गया है जैसे ये जो पैसेज है वो मीडिया के ऊपर रिगार्डिंग है, तो मीडिया से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आएंगे। जैसे कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है select the option that comes under conventional media. तो कन्वेंशनल मीडिया में क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, newspaper is the correct answer. अगला है हमारा सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, तो one factor that promote people to believe fake news is that. तो हमें एक ऐसा फैक्टर बताना है जिसमें जो लोग होते हैं वो फेक न्यूज़ पे जल्दी विश्वास कर लेते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट हमारा option number D, it has more likes and share. ठीक है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है what according to the passage are the intentions of peoples who share information, मतलब जो इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं उनका क्या इरादा होता है उस न्यूज़ को शेयर करने के रिगार्डिंग। तो इसको भी आपको फाइंड आउट करके ही लिखना था।
तो ऐसे क्वेश्चंस जो है आप इसमें आंसर को फाइंड आउट करके लिख सकते हो। अगला है what is it important for journalist to give authentic background and evidence in their reporting. जो न्यूज़, जो जर्नलिस्ट होते हैं यानी कि रिपोर्टर जो होते हैं, वो जो कब कोई खबर बताते हैं तो उनके पीछे का उनका क्या उद्देश्य होता है, तो इसमें भी आपको फाइंड आउट करके ही लिखना था। चलिए आगे बढ़ते हैं, जिसमें अगला सेक्शन है हमारा क्रिएटिव राइटिंग स्किल, जिसको हम सेक्शन बी के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपको क्या करना है, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा नोटिस का। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा नोटिस का है, तो नोटिस जैसे एक क्वेश्चन दिया गया है Bharat public school IP Nagar, तो ये आपका टॉपिक मीन्स ऑर्गेनाइजेशन नेम हो जाएगा, ठीक है। Has recently constructed a science park dedicated area where specific equipments based on principle of science and setup, ठीक है। तो इस पर आपको क्या करना है, as Rashi Kapoor president of science club draft a notice for the school notice board informing students of the same mention relevant details. तो इसमें आपको बॉक्स बनाना था और बॉक्स वगैरह के फॉर्मेट के आपको वन मार्क्स मिलने वाले थे। तो बॉक्स बनाने के बाद पहले आप अपना ऑर्गेनाइजेशन नेम डालोगे, फिर उसके बाद आप इसमें नोटिस कैपिटल वे में लिख के डेट लिखोगे, डेट लिखने के बाद अपना टॉपिक लिखोगे, then जो उसका कंटेंट होता है, मेन पार्ट होता है, वो आप इसमें मेंशन करोगे। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद आपका जो नोटिस होता है वो रेडी हो जाएगा, जिसमें से चार मार्क्स आपको प्रॉपर मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला अगला और में दिया गया है, मतलब सेम क्वेश्चन है, सेम इसमें भी आपको क्या करना है, एक नोटिस बोर्ड बनाना है। और ये जो क्वेश्चन है वो सोसाइटी का है, तो इसमें आपका हेडिंग जो हो जाएगा वो सोसाइटी का नाम हो जाएगा, जैसे R W A silver oak society, तो ये आपका ऑर्गेनाइजेशन नेम हो जाएगा। फिर बाकी जितनी भी चीज़ें वो आपको सेम है, बस आपको टॉपिक थोड़ा चेंज कर देना है, यहाँ पर टॉपिक चेंज हो जाएगा और ऊपर वाले क्वेश्चन में टॉपिक चेंज रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अटेम्प्ट एनी वन, यानी कि हमारा इन्विटेशन का है। You are a student counsellor of N J public school, तो ये आपका स्कूल का नेम हो जाएगा। You are invited by S M international school Kalapuram to address class A seventh students on goal setting and time management. Write a formal letter of your accepting the invitation and con- confirming your presence at the stated time, include relevant details. तो इसमें आपको लेटर का एक फॉर्मेट बनाना था, मींस आप इसको एक्सेप्ट कर रहे हो या डिक्लाइन कर रहे हो। तो इसमें आपको एक्सेप्टेंस का दिया गया, तो आपको आपने उस लेटर को एक्सेप्ट कर लिया तो उसको आपको लेटर लिखना है। नेक्स्ट है हमारा you are mister Anmol Gupta, you are planning to celebrate your sister's silver jubilee anniversary, draft the invitation card to be sent to relatives and friends, sharing all relevant details. तो इसमें आपको एक कार्ड बनाना था और फर्स्ट वाले क्वेश्चन में आपको लेटर टाइप का लेटर टाइप तरीके से करना था। आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन हमारा you are, देखो ये जो क्वेश्चन है ये हमारा जॉब एप्लीकेशन का रहने वाला है, ये आपकी डिटेल्स आपको मेंशन करनी थी। और उसके बाद जो है सेकंड पे हमारा और में दिया गया है लेटर टू एडिटर। तो आप कौन सी कॉलोनी से हो, आप हो सेंट्रल पार्क, ठीक है। तो आपकी कॉलोनी में क्या हो गया कि एक ओपन जिम का जो है वॉकिंग ट्रैक और open air gym and a children's play corner with swings, तो इसके ऊपर आपको लेटर टू एडिटर लिखना है। तो आप इसमें लेटर टू एडिटर की फिक्स लाइंस वाला फॉर्मेट यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट्स दिए गए हैं जो आप अपने उस लेटर में यूज़ कर सकते हो, जैसे कि purpose, help civic authorised, upkeep, maintenance of the parks, converted RVA meetings, put up notice, increase the number of garbage bins, ठीक है, क्रिएट अवेयरनेस। तो ऐसे पॉइंट्स आप इसमें मेंशन कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा you are, देखिए इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें एक आर्टिकल लिखना है अपने स्कूल मैगजीन के लिए। तो आप हो गए Vinita, student of class twelfth, you are decided to write an article of impact of O T T platforms on youth. तो हमारा टॉपिक हो जाएगा इसमें impact of O T T platforms on youth, कि उसके क्या प्रभाव होते हैं जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे जितने भी सीरीज़ आप कह सकते हो, तो उसके क्या प्रभाव पड़ते हैं यूथ के ऊपर, तो ये आपको मेंशन करना है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट इसमें आप मेंशन कर सकते हो, easy to access, violent, brutal scenes, teens addiction, ठीक है, इंसोमैनिया, तो ऐसे पॉइंट्स आप इसमें मेंशन कर सकते हो। उसके बाद सेकंड है हमारा और में दिया गया है, इसमें आपको रिपोर्ट बनाना है किस पे, तो आपका जो ट्रिप है मनाली का एडवेंचर ट्रिप, तो उसके ऊपर आपको रिपोर्ट क्रिएट करना है। तो ऐसे प्रश्न भी आप इसमें मेंशन कर सकते हो। और इसमें आप कैसे डाटाज डाल सकते हो उसमें, तो डाटा ड्यूरेशन डाल सकते हो, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, एक्टिविटीज़ आप लोग क्या करने वाले हो उस ट्रिप के दौरान ये मेंशन कर सकते हो, ट्रैकिंग, रिवर राफ्टिंग और स्टूडेंट्स फीडबैक आपको क्या चाहिए, तो आप ये सारी चीज़ें इसमें मेंशन कर सकते हो। तो ये ये सारे क्वेश्चंस थे जो कि एग्ज़ाम में आए हुए थे और एग्ज़ाम बहुत ईजी था। तो आप एक बार अपने आंसर को ज़रूर टैली कर लेना और ऑफिशियल आंसर की जब आएगी तो आप इस चैनल पे जाके देख सकते हो, ताकि आपको पता चल जाए कि आपने कितना अच्छा पेपर किया और कितने मार्क्स आपके आ सकते हैं।